बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। आज हम इस वीडियो के माध्यम से बता रहे हैं कि दीपावली में इन पांच चीजों को मां के प्रसाद में जरूर शामिल करें जो मां विष्णु प्रिया को अति प्रिय है। जानिए इस वीडियो के माध्यम से। सभी दर्शकों का हृदय के अंतःतल से स्वागत है। दिवाली की पूजा में प्रसाद की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। कहते हैं कि पूजा के दौरान मां लक्ष्मी घर आती हैं, इसलिए द्वार पर भी रंग से देवी के पैरों की छाप एवं शुभ चिन्ह मनाए जाते हैं। मंदिर में भोग के लिए भी उस प्रसाद को प्राथमिकता दी जाती है जो मां विष्णु प्रिया को अति प्रिय हो। वैसे तो ईश्वर भाव का भूखा होता है, भक्त उन्हें सच्चे मन से जो भोग लगा दे वही पर्याप्त होता है, लेकिन भक्त तो अपनी तरफ से माँ को प्रसन्न करने की पूरी कोशिश करते हैं। इन पांच चीजों को माँ के प्रसाद में जरूर शामिल करें। पहला है मखाना। मखाना देवी लक्ष्मी को बहुत पसंद है क्योंकि यह कमल के फूल के बीज से बनता है, इसलिए इसे फूल मखाना भी कहा जाता है। माँ लक्ष्मी के भोग में यह अनिवार्य रूप से चढ़ता है। मखाने की खीर बनाकर तथा उसे घी में हल्का सेक कर भी भोग जो है वह दिवाली की पूजा के समय लगाया जाता है। दूसरा है नारियल। नारियल का प्रसाद अधिकतर मंदिरों में चढ़ाया जाता है। दरअसल इस लक्ष्मी का इन्हें इसे प्रतीक माना जाता है, इसलिए शिव जी को इसका भोग नहीं लगता। लेकिन देवी कमला का संबंध विष्णु जी से है, इसलिए उन्हें भी नारियल का प्रसाद चढ़ता है। दीपावली पर नारियल का प्रसाद चढ़ाने से माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती हैं। तीसरा है बतासा। देवी लक्ष्मी को चंद्रमा की बहन भी माना जाता है। बतासे का संबंध चंद्रमा से है, इसलिए माता को भी यह पसंद है। इसलिए विशेषकर बतासे एवं चीनी के खिलौने माँ को प्रसाद के रूप में चढ़ाते हैं। साथ ही खीर और मिठाई के रूप में अन्य सफेद प्रसाद भी माँ को खुश करने के लिए चढ़ाए जाते हैं। पान, दीपावली के दिन पान जो है, पान के बारे में ऐसा कहा जाता है कि आरती से पहले ही सभी भोग माँ को चढ़ा दिए जाते हैं, लेकिन पान ही एकमात्र ऐसा भोग होता है जो सबसे आखिरी में लगता है। लक्ष्मी जी को वैसे तो मीठा पानी चढ़ाया जाता है, लेकिन यदि मीठा पान उपलब्ध नहीं होता है तो पान के सादे पत्ते को भी श्री चरणों में अर्पित किया जाता है। पांचवा है सिंघड़ा। देवी लक्ष्मी को वे सभी फल फूल बेहद रास आते हैं जो कि जल में फलते फूलते हैं। कमल, मखाना, कमल, ककड़ी के अलावा यश की देवी के लिए सिंघड़ा भी रुचि का भोग है। हरे और काले दोनों ही प्रकार के सिंगड़े माता को प्रसाद रूप में चढ़ाए जाते हैं। दीपावली पर इनका विशेष महत्व होता है। पूजा के दौरान आरती से पहले भी सभी भोग माँ को चढ़ा दिए जाते हैं, लेकिन पान ही एकमात्र ऐसा भोग होता है जो सबसे आखिरी में लगता है। लक्ष्मी जी को वैसे तो मीठा जो है पानी भी चढ़ाया जाता है और इसके साथ साथ पान अगर संभव नहीं हो तो अपने मन से, श्रद्धा से, सुमन से उनके चरण में निश्चित रूप से यह अर्पित करें। अब मैंने सिंघड़ा के बारे में भी बता दिया कि माँ को यह बहुत पसंद है। माँ को आपको फूल जो है वह बहुत पसंद है। फूल के साथ साथ आपको बता दें कि अड़हुल का फूल भी माँ को बहुत पसंद है, अपराजिता का फूल बहुत पसंद है, कमल का फूल बहुत पसंद है। अरुण कमल संस्था तद्रजः पुंज वर्णाम कल कर जुगल धृतेष्ठा भीत युग्माम्बुजाच मणिमय मुकुलाढ्या लंकृता कल्पजालैर सभवतु भुवन माता सततम श्री श्रेयना। लक्ष्मी जी की पूजा आराधना करें, निश्चित रूप से इनका लाभ और आशीर्वाद प्राप्त होगा। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। नमस्कार।